अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। एक छोटा सा वीडियो बनाना चाह रहा था मैं आप लोगों के लिए। तकरीबन शिकारियों को देखता हूँ मैं, जो पीछे चरख का तागा बनने का रहता, उनका तरीक़ा जो है, बहुत लोगों को देखा मैं कि वो लोग जो है इस तरीके से घीटियाँ मार देते हैं, ऐसा पकड़ के छड़ियों को क्या है दो, दो राउंड ले लेके, ऐसा दो दो राउंड ले लेके इसको ऐसा घीटियाँ मार देते हैं, ऐसे घीटियाँ मार देते हैं। ये तरीक़ा जो है बिल्कुल गलत तरीक़ा है। ये इस तरीके से घीटियाँ मार देते, मार के क्या करते, ऐसा बन लेते। ये तरीक़ा बिल्कुल गलत है। स्पेशली जो ख़रीदते हैं ना छड़ियाँ अपन मार्केट से, वो छड़ियाँ इस तरीके के रहते हैं, एंड में जो है आपको फ्लैट रहते और वो छड़ियाँ स्टैंडर्ड भी नहीं रहते और इसको होल डाल के यहाँ पे एक तागा बना हुआ रहता। वो तरीक़ा गलत है। इस तरीके से बनना है तो चांसेस है कि अपनी जो है छड़ी पानी में चले जा सकती, मच्छी खींच के लेके चले जा सकती, तागा टूट भी सकता, कुछ भी हो सकता। सही तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये हो गया आपका चरख का तागा, ठीक है। ये चरख के तागे को पहले आप एक छोटी सी घीटी मार लो कॉर्नर में, ठीक है। ये घीटी मारने के बाद इसको एक इतना बड़ा लूप ले लो। इतना बड़ा लूप लेने के बाद आप उसको एक एंड में घीटी मारो, ये घीटी मार लो, ठीक है। ये बन गया आपका लूप बड़ा वाला। उसके बाद आप जो है ये देख रहे हैं ना, ये आप जो है इस तरीके से देखो, ये है, इसके अंदर दो उंगलियां डालो आपके, डाल के ये इस तरीके से बनाओ आप, ठीक है। फिर से देख लो एक बार, ये आपका लूप बन गया चरख के तागे का। उसके बाद आप जो है ये इस तरीके से दो उंगलियां इसमें डालो, उसके बाद ये वाला इस तरीके से एक फांसी के जैसा बना लो। इसको बनाने के बाद आप ये छड़ी को जो है इसमें पिनाओ, उसके बाद ये खींच दो घीटी।
एक बात याद रखो कि <clears throat> मछली के छड़ियों में जो है ख़ास करके ये दिख रही है, ये जहाँ से जॉइंट होके रहते ये छड़ियाँ, मतलब एक एक एंड पे जहाँ से इनके डगाले निकलते वो हिस्से जो है मोटे रहते, उसके बाद फिर लकड़ी पतली होके रहती। तो आपको जो है वो देख के बनना है, ठीक है। ये आप ऐसा बन दिए, फिर उसके बाद ठीक है एक हो गई घीटी, ये एक घीटी पे नहीं रहना, ठीक है, ये लूज़ रहती, एक घीटी पे नहीं रहना। इस तरीके से डालने के बाद टाइट कर दो इसको, टाइट करके फिर एक नीचे से ऐसा पकड़ो, आपको बताता हूँ देखो करीब से, आपको करीब से बताता हूँ मैं, ये थोड़ा देखो ये पकड़ लिए, ये तागा है, ये पकड़ लिए, फिर उसको एक अंदर से ऐसा फोल्ड करो, फोल्ड करके फिर छड़ी के पीछे से पिनाओ। समझ में आया? <clears throat> ये तागा है, इसको एक राउंड करो आप, खाली राउंड करके ये वाला फिर इसमें पिना दो, पिना के ये जो एंड है तागे का इसको पकड़े खींचो, दिख रहा ना, ये हो गए डबल घीटी अपनी। इसको खींचो, खींच के ये वाले को आप इस तरीके से पीछे खींच दो, बस। अब ये घीटी ना लूज़ होती ना अपनी छड़ी जाने का चांसेस रहते। समझ में आया आप लोगों को? फिर से एक बार बताता हूँ आपको, ये तरीका प्रॉपर तरीका है छड़ी बनने का, ठीक है। एक बार बता तो फिर से देख लो। और इसको निकालना बहुत आसानी है, आप इसको खोलना है तो कुछ भी नहीं करना, इसको ज़रा खाली पीछे से सामने ढक लो और ये वाला सेंटर में से खींचो, ऐसा लूज़ हो जाता है। ये लूज़ होते ही खींच दिए, खोल दिए, ठीक है। <clears throat> फिर से एक बार बता दूँ आपको, ये लूप बना लिए, ये लूप बना के आप इस तरीके से इसको फांसी का हिसाब से बना लिए, बना के ये खैर ये कांटे वाले लकड़ियों में भी ऐसी रहता, ठीक है। ये एक पिना दिए, खींचो इसको, उसके बाद ये तागे को जो है नीचे के तागे को है ना, वो इस तरीके से एक फोल्ड मारो, फोल्ड मार के इसके अंदर से फिर पिनाओ, उसके बाद ये खींच दो, ये खींच दिए, खींच दे के इसको ज़रा पीछे खींच देना, टाइट बैठ जाता ये बैठ गया, नीट दिखता। और एक बार ये लूप बना लिया तो अपन को हमेशा वही लूप काम को आती। ये बैठ गई छड़ी। फिर अपन को खोलना है छड़ी को, ये ये तागे को उस तरीके से ज़रा सामने ढक लो और ये वाला खींचो हिस्सा, खींच के ऐसा खोलो और ऐसा खोलो। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, काम का है। लकड़ी जो है अपनी जाने के चांसेस भी नहीं रहते और थोड़ा नीट भी दिखता है इस तरीके से खेलो तो। वो घेटियाँ मार लेते रह गए थोड़े लोग क्या करते हैं, इसमें से जो तागा ऑलरेडी मार्केट में जो मिलता है अपन को, इसमें से जो तागा बना रहता उसको ही तागे की घेटियाँ बन लेते हैं। वो तरीका गलत है। ये काट दो तागा, <coughs> काटने के बाद <clears throat> इसको बनो, इसको बन के टाइट करने के बाद इधर टाइट करे तो आप उसको दबा के इसमें पीछे खींच के रखो, ना वो लूज़ होती घीटी और ना ही अपनी छड़ी जाने के चांसेस रहते। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा या फिर इन्फॉर्मेटिव दिख रहा है तो थोड़ा शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और हो सके तो आपके दोस्तों को और फ्रेंड सर्किल में फॉरवर्ड करिए। और आपकी कुछ रिक्वेस्ट है तो बताइए, इंशाल्लाह मैं भी आपको और वीडियोस में दूसरे दूसरे चीज़ें बताते रहूँगा जो इन्फॉर्मेटिव रहते हैं, स्पेशली जो शिकार के रिलेटेड चीज़ें हैं काफ़ी सारे हैं, एक एक करके वीडियो बनाते रहूँगा, आप लोगों को बताते रहूँगा। जब तक के लिए शुक्रिया।